तो बच्चों, हमारे पास हमने किया बुलंद ख्वानी हरूफ बे से लेके टे तक। अब हमारे पास उर्दू का एक और काम है और उर्दू का वो क्या काम है, आइए हम देखते हैं। सारे ही बच्चे अपने उर्दू की वर्कबुक निकाल लीजिए और उर्दू के वर्कबुक के पेज नंबर 51 यानी 51 खोल लीजिए। सारे ही बच्चे यहाँ पे देख सकते हैं कि टीचर ने आपको यहाँ पे डेट लिख के दी है और यहाँ पे जमात का काम यानी कि क्लास वर्क भी लिख के दिया है। इसका मतलब ये है कि टीचर आज आपको ये वाला काम पढ़ाएंगी और ये वाला काम समझाएंगी और आप ये काम करेंगे। तो बच्चों, इस सफ़े पे हमारे पास एक हरूफ लिखा हुआ है। इस हरूफ को हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इस हरूफ पे काम करने से पहले हम अपने इस हरूफ का अयादा कर लेते हैं, यानी हम इसको रिवाइज़ कर लेते हैं। ये हरूफ है रे, और रे से टीचर ने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई थी, यानी कि रे, हरूफ रे से क्या क्या आता है टीचर ने आपको बताया था। तो कौन से बच्चे हैं जो मुझे बताएंगे कि हरूफ रे से क्या क्या आता है? जी हाँ, हरूफ रे से आता है रस्सी, हरूफ रे से आता है रस्सी, रे से रीछ, रे से रस्सी, रे से रीछ, और इसके अलावा रे से आती है रेलगाड़ी, रे से रेडियो, रे से रेलगाड़ी, रे से रेडियो, रे से रीछ, रे से रस्सी। जी हाँ, अब इस अयादे के बाद, इस रिवीजन के बाद अब हम हरूफ रे को लिखना सीखेंगे। सबसे पहले इसी तरह से जैसे आपको टीचर काम कराती हैं क्लास में, और आपको मैंने पहले भी बताया है कि जितने भी पेंसिल फेरने के काम या जितने भी ट्रेसिंग के काम हैं वो आपने अपने पसंद के रंग से या अगर चाहें तो पेंसिल से कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको सिर्फ पेंसिल से बताऊंगी, लेकिन ये आपकी मर्ज़ी है कि जो कलर, जो रंग आपको अच्छा लगता है आप उससे ट्रेसिंग कर सकते हैं इंग्लिश में, इसी तरह से पेंसिल फेर सकते हैं अपनी उर्दू की किताब में। तो बच्चों, हरूफ रे को लिखने के लिए सफ़ा नंबर 51 पर आ जाइए और हरूफ रे को लिखना शुरू करते हैं। जी हाँ, ये क्या बन गया? हरूफ रे। ये कौन सा हरूफ बन गया? हरूफ रे। चलिए अब और मज़ीद हम मश्क करते हैं हरूफ रे को लिखने की। यह है हमारा हरूफ रे। ये क्या है हमारा हरूफ रे। आप इन तमाम हरूफ को अलग-अलग मुख्तलिफ़ रंगों से भी लिख सकते हैं, पेंसिल से भी लिख सकते हैं और किसी एक वाहिद रंग से भी लिख सकते हैं। फिर से लिखेंगे हम हरूफ रे। ये हो गया हमारे पास हरूफ रे। एक मरतबा फिर हम हरूफ रे को लिखेंगे और इसकी मश्क करेंगे। ये है हमारा हरूफ रे। ये कौन सा हरूफ है? रे।
तो बच्चों, ये हमने लिखा अपना हुरूफ रे। ये कौन सा हुरूफ हमने लिखा है? हुरूफ रे। तो बच्चों, इस उर्दू के काम के बाद आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि रे किस तरह लिखना है। तो आज का आपका उर्दू का काम था बुलंद ख्वानी, पेज नंबर 29 महाराती सिलसिले में हुरूफ बे से लेके टे तक के हमने बुलंद ख्वानी यानी रीडिंग की थी और इसके अलावा हुरूफ रे का काम उर्दू की वर्कबुक के पेज नंबर 51 यानी पेज नंबर 51 में पेंसिल फेरा था हमने हुरूफ रे में और हुरूफ को चार दफ़ा लिखना भी सीखा था। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि ये काम आप बहुत अच्छे तरीके से करेंगे और साफ़ सुथरे तरीके से करके अपने वालिदैन को चेक कराएंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला जब आपके स्कूल खोलेंगे तो आप मुझे दिखाएंगे। जब तक कि अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।